देवहूति ने पूछा, पुत्र मैंने सुना है कि तुम परमात्मा के अवतार हो, क्या यह सच है? बोले हाँ मां, आपने सच सुना है। तो पुत्र मैं आपसे कुछ जानना चाहती हूं, मुझे कृपा करके कुछ बताओ। पूछा, मां क्या जानना चाहती हो? पुत्र मुझे यह जानना है, यह संसार सागर बड़ा ही भयावह है। इस संसार में आने के बाद जीव ऐसा फंसता है कि इसमें निकल नहीं पाता। हमको सिर्फ इतना बता दो कि जिंदगी का प्रमुख लक्ष्य क्या है। जब जीव को मानव जीवन मिल जाए तो मानव जीवन मिलने के बाद ऐसा क्या करना चाहिए जिस मानव जीवन को पाने के बाद वो ये कह सके कि हाँ ये मैंने सार्थक कर लिया, मानव जीवन सार्थक कर लिया। बड़े एकाग्र होकर सुनना ये प्रसंग, ये संबंध हमारे जीवन से है प्रश्न, क्योंकि अधिकांश लोग मानव बनकर भी आ जाते हैं लेकिन ऐसे गमा देते हैं जैसे कुछ समझ में नहीं आया। मुझे एक बात याद आ रही है बड़ी अच्छी। एक लकड़हारा जंगल में से लकड़ी काट के ला रहा था। तो जब लकड़ी लेकर आ रहा था तो उसके पाम में एक पाम से एक ठोकर लगी, और पाम से जब ठोकर लगी तो एक पत्थर चमकता हुआ दूर जा गिरा। उस व्यक्ति ने चमकते हुए पत्थर को उठाया और उसको महसूस हुआ कि ये पत्थर चमक रहा है, इसका मतलब ये कीमती पत्थर होगा। अब अननोन है, उसे मालूम नहीं है, अनजान है, उसे मालूम नहीं कि इस पत्थर की क्या कीमत हो सकती है, लेकिन फिर भी बोले दो चार रुपए तो मिलेंगे। वो एक सुनार के पास गया। अब जब सुनार के पास गया तो वो जानता था लाल पत्थर था, बड़ा कॉस्टली पत्थर था। उस लकड़हारे ने कहा, भैया ये पत्थर है, जरा इसकी कीमत बताओ, क्या ये बेचना चाहता हूं मैं, सेल करना चाहता हूं। तो वो जानता था कि पत्थर बहुत कीमती है, मैं कीमत बताऊं नहीं, बढ़िया है इसी से पूछ लूं, क्योंकि इसको इसकी सही कीमत नहीं मालूम। तो उसने कहा, भैया देखो तुम बता दो तुम्हें क्या चाहिए, जो तुम चाहोगे सोचेंगे उसमें। बोले मुझे तो नहीं पता, आप ही बता दो। इतने में पड़ोस में भी एक सुनार था, उसने वो पत्थर की चमक दूर से देख ली, वो भी दौड़ा चला आया। अरे भाई क्या है, अगर कोई अच्छी चीज है तो हमें दिखा दो, हम भी ले लेंगे। अब वो जो इसके जिस सुनार को पहले दिखाया वो समझ गया कि अगर ये मैंने पत्थर इसको दिखा दिया तो इसकी सही कीमत जानता है, मेरे धंधे को खोटा करेगा। झट उसने वो पत्थर अपने पाम के नीचे दबा लिया और कहा नहीं नहीं कुछ नहीं, ऐसा ही है, तुम जाओ, हमको काम करने दो। वो चला गया और जब पत्थर निकाला तो देखा वो पत्थर फूट गया, चूर चूर हो गया। और जब वो पत्थर चूर चूर हुआ तो वो शराब जो था, सुनार जो था, वो कहने लगा ऐसा कैसे संभव है, ये तो बड़ा कॉस्टली, बड़ा कीमती पत्थर था, ये टूट कैसे गया? उस पत्थर में से आवाज आई, देख तुझसे ज्यादा ठोकर तो इस लकड़हारे ने मुझ में मारी थी, लेकिन तब भी मैं फूटा नहीं, तब मैं फूटा नहीं। जानता ही क्यों? क्योंकि इसको मेरी कीमत मालूम नहीं थी, लेकिन तुझे तो मेरी कीमत मालूम थी, तूने जानबूझकर मुझे अपने पाम के नीचे रख लिया, इसलिए मैं फूट गया, इसलिए मैं टूट गया। तुझे मेरी कीमत मालूम थी, इसके बावजूद भी तूने मुझे अपने पाम के नीचे रखने की जरूरत की, इसलिए मेरा खंडन हो गया। मेरा भाई बहन, ये बात डायमंड की नहीं है, ये बात एक सुनार की नहीं है, ये बात हमारी और आपकी है। जिनको अपनी जिंदगी की कीमत नहीं मालूम, it's okay, no problem, but you know what is your life cost. आपको मालूम है आपकी जिंदगी की कीमत क्या है, और इसके बावजूद भी आप इग्नोर करेंगे तो ये जिंदगी भी चकनाचूर हो जाएगी, चूर चूर हो जाएगी और अपने आप पे शर्मिंदगी उठानी पड़ेगी। ये मेरी जिंदगी मुझ पर हंसेगी कि तू मेरी कीमत जानता था। दुर्लभो मानसो जन्म, बड़े भाग्य मानुष तन पावा, देही नाम क्षण भंगुरा, सुर दुर्लभ सदग्रंथन गावा। सब जानते हो आप, आप सत्संगी हो, आपने बार बार ये कथाएं सुनी हैं, इसके बावजूद भी अगर आप और हम अपनी जिंदगी से खेलना बंद ना करें तो ये जिंदगी मेरे ऊपर हंसेगी। गजब की बात है, दुर्भाग्य की बात है, जानते हैं कि साथ जाने वाला कुछ नहीं, फिर भी उसी की रात दिन कमाई करते हैं, और जो साथ जाने वाला है उसके लिए हम कहते हैं I am busy, I have no time because I have lot of work.
What is your thing? Paramatma is free, the God is free. Free है वो, उस पर कोई काम नहीं है। बोलो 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 बोलो, what your think about God? Free है? राधे राधे बोलना पड़ेगा। अरे तुझ पे तो हम दो हमारे दो की जिम्मेदारी है, उस पे तो वो एक और न जाने कितने अरबों की जिम्मेदारी अकेला निभाता है, अकेला निभा रहा है वो जिम्मेदारी। क्यों? पूरे विश्व का पालन पोषण करने की जिम्मेदारी उसकी है। इसलिए आज आपने अपनी कीमत समझ ली है। अगर आज के बावजूद भी आपने प्ले किया तो समझ लेना जिंदगी आप पर हंसने वाली है। सब लोग हंसेंगे हमारी जिंदगी पर। इसलिए प्रश्न बड़ा जबरदस्त है। मां पूछती है, बेटा जिसको मानव जीवन मिल जाए उसे क्या करना चाहिए? ध्यान से सुनेंगे सब। कपिल देव कहते हैं, मां ये इतना आसान नहीं है, ये मानव जीवन इतना आसान नहीं है। मानव जीवन पाना बड़ा ही कठिन है, बड़ा ही दुर्लभ है। मां मैं तुम्हें बताता हूं, जब जीव मां के गर्भ में जाता है ना, उसे बड़ा कष्ट उठाना पड़ता है। आप भी ध्यान से सुन लें प्लीज, समझने की कोशिश करना। जब बच्चा मां के गर्भ में जाता है तो अधिकांश मिसकैरेज वन टू थ्री मंथ्स में होते हैं। समझ में आ गई? हमारे बच्चे जो गर्भ में क्षीण होते हैं, नष्ट होते हैं, जिनको आज की भाषा में मिसकैरेज कहा जाता है, वो एक से लेकर तीन महीने के बीच में होते हैं। इसकी वजह ध्यान से सुनिए, मैं बताता हूं। जब व्यक्ति मां के गर्भ में जाता है तो वो एक मांस का लोथड़ा होता है, सिर्फ इतना सा, और धीरे धीरे उसके अंग बनना शुरू होता है। मां के गर्भ में उसका सृजन होता है। नौ महीने की अवधि में उसे पूरा कंप्लीट होना है, लेकिन शुरुआती जो थ्री मंथ्स हैं is very difficult, difficult to mother, difficult to son, दोनों जो माँ है और वह है, दोनों के लिए मुश्किल है। और जब शुरुआत के थ्री मंथ्स हैं, उन तीन महीने में ये जो ऊपर की चमड़ी है ना, ये स्किन जो है, ये नहीं होती है। एक एक शब्द सुनना, आना जाना रोक के, ये जो आप लोग आना जाना बीच में करते हो ना, ये मुझे हर्ट करता है बहुत ज्यादा। जो पीछे आमे वो पीछे बैठ जाएं चुपचाप बिना आवाज किए।
ये जो स्किन है ना, ये तीन चार तीन महीने तक नहीं होती और धीरे धीरे ये ग्रो अप होता है पूरा शरीर माँ के गर्भ में। और जब ये ग्रो अप होता है उस वक्त जब माँ कुछ भी खाती है ना, तीक्ष्ण नमक मिर्च या कोई भी खट्टी वस्तु खाती है तो डायरेक्ट जाकर बच्चे के बदन को लगता है। अब ये दर्द मेरी समझ में ऐसे नहीं आएगा, मैं आपको दूसरे तरीके से समझाऊंगा। अगर आपकी उंगली कहीं से कट जाए और उस पे साबुन क्रीम या क्रीम तो नहीं, साबुन या नींबू या मिर्च या कुछ ऐसा लगे तो दर्द होता है कि नहीं? नाखून की ये चीट हट जाए यहाँ से और इस पे कुछ भी नहाते समय साबुन लगावे तो चुभता है, शैम्पू भी चुभता है, खाते वक्त सब्जी चुभती है, नमक मिर्च चुभती है। क्यों? बोले जब ये चिट उखड़ती है ना तो जो मांस है ना अंदर वो उसमें जाके चुभता है, और जब उसमें चुभता है तो दर्द होता है। और अभी अभी मैंने बताया जो तीन महीने तक वो जो बच्चा होता है वो मांस का लोथड़ा होता है, उसका कवर नहीं होता है, उसके ऊपर की स्किन नहीं होती। और जब माँ कुछ ऐसा खा लेती है तो वो बच्चा दर्द से कराह उठता है, चीख उठता है, चिल्लाता है, मुझे बचाओ मुझे बचाओ मुझे बचाओ की आवाज करता है, लेकिन उसकी आवाज वहां सुनने वाला कोई नहीं है। उसकी मां भी उसकी आवाज नहीं सुनती है, वो चीखता है, परमात्मा को कहता है मैं, मैं, मैं क्या करूं। अधिकांश बच्चे उस दर्द को सह नहीं पाते हैं और उसी दर्द को न सहने के चक्कर में वो जिनको इंग्लिश वाले मिसकैरेज कहते हैं और हिंदी वाले कहते हैं कि वो क्षीण हो गया, वो नष्ट हो जाता। और कुछ हम जैसे आप जैसे स्ट्रांग होते हैं वो सह जाते हैं, जिन्होंने सह लिया वो आ गए। लेकिन इतना ही दर्द मां के गर्भ में नहीं है, इससे ज्यादा दर्द है वहां। और इस दर्द से मेरा और आपका सबका सामना हुआ है। जब जीव को इतना दर्द होता है, रहता कहां है? बोले मां के मलमूत्र में। हमारे ब्रज में एक कहावत है, जब कुत्ता भी बैठे ना तो झाड़ के बैठे, साफ करके अपनी पूंछ से झाड़ता है फिर बैठता है। हम लोग भी अपने कमरों को, घरों को बड़ा साफ स्वच्छ रखते हैं, लेकिन हम लोग नौ महीने कहां से आ रहे हैं? मां के मलमूत्र से। नौ के नौ महीने हमने मां के मलमूत्र में बिताए हैं, सबने, सब लोग मां के मलमूत्र में रहे।
और उस मलमूत्र में रहते हुए हम, अब मैं आपको या आप अपनी मर्जी से क्या कहीं आधे घंटे कचड़े के ढेर पे बैठोगे? जहां आपके घर का कचरा रखा जाता हो आप वहां बैठोगे? जिसको आजकल आप लोग डस्टबिन बोलते हैं, आपको कह दिया जाए पांच मिनट डस्टबिन पे बैठे रहो, ऊपर बैठोगे खोल के, मतलब कचड़े के ऊपर नहीं बैठोगे। यहां तो तुम कचड़े के ऊपर नहीं बैठोगे और वहां मां के मलमूत्र में लिपटे रहे। जब बच्चा जन्म लेता है तो कई डॉक्टर कहते हैं बच्चे के मुंह में गंदा पानी चला गया, मतलब वो गंदा पानी क्या है? वो मलमूत्र ही तो है मां का। वही मां का मलमूत्र है जो हमारे मुंह में जाता है। टेंशन वाली बात नहीं है, समझने वाली बात है। मैं इसलिए ओपनली बोल रहा हूं क्योंकि तुम ओपनली समझो, तुम अपने आप को समझो कि तुम कहां से आए हो, और अगर अच्छे कर्म नहीं किए तो फिर वहीं जाना पड़ेगा, फिर उसी नरक में जाना पड़ेगा। और उस नरक में न जाना पड़े इसलिए मैं आपको रोक रहा हूं, इसलिए मैं आपको कह रहा हूं कि हम उस नरक में नहीं जाना चाहते। इसीलिए मानव जीवन मिला है। मलमूत्र में लिपटे हुए नौ महीने तक व्यक्ति को बिताना होता है, उल्टा लटका हुआ है, उल्टा लटका हुआ, पाम ऊपर सर नीचे। यहां तुमसे कोई कह दे उल्टा लटक के आधे घंटे कथा सुनोगे तो सुनोगे, आओगे नहीं, झांकोगे नहीं। कोई कह दे तुम अपना बिजनेस करो, आधा घंटा लटक के पांच लाख रुपए का प्रॉफिट मिलेगा, करोगे? नहीं करोगे। लेकिन मां के घर में नौ महीने उल्टे लटके रहे, नौ महीने चीखता रहा, चिल्लाता रहा, भगवान से प्रार्थना करता रहा, मुझे इस नरक से निकाल दो। भगवान बोले निकाल दूंगा, लेकिन मुझे बदले में क्या मिलेगा? जीव बोला मैं आपको क्या दे सकता हूं? बोले दे सकता है, मैं जब तुझे मानव बनाकर भेजूं तो ऐसे कर्म करना जिससे तुझे दोबारा इस नरक में ना आना पड़े, मतलब मां के गर्भ में ना जाना पड़े। पुनरपि जन्मम पुनरपि मरणम पुनरपि जननी जठरे शयनम, ऐसा प्रयास करना। बोले भगवान मैं वादा करता हूं ऐसा ही करूंगा कि जिससे मुझे दोबारा इस नरक में ना आना पड़े। भगवान बोले ठीक है तो मैं तुझे भेज। बोले भगवान एक बात और, मैं जा रहा हूं, मुझे बाहर जाते ही माया की हवा लगेगी और मैं गर्भ में किया हुआ सारा वादा भूल जाऊंगा। एक वादा आप भी करो कि आप मुझे याद दिलाएंगे। भगवान बोले ठीक है मैं तुझे याद दिला दूंगा, ये मेरा वादा है। अब हम और आप सभी आ गए इस भूमंडल पर।
कोई साठ का हो गया, कोई सत्तर का, कोई तीस का, कोई पैंतीस का, कोई चालीस का, कोई बीस का, कोई सोलह का, कोई दस का। लेकिन क्या हमें वो हमारा वादा याद है जो हमने भगवान से किया? जिस नरक से हमारे माँ बाप हमें नहीं बचा सके, जिस नरक से हम अपने आप को नहीं बचा सके, जिस नरक में फंसे हुए हम लोग दुनिया भर के कष्ट पा रहे थे, उसी नरक से परमात्मा ने हमसे एक वचन लेकर हमको निकाल दिया कि हम वहां जाकर ऐसा कर्म करेंगे जिससे दोबारा उस योनि में न जाना पड़े, माँ के गर्भ में न जाना पड़े। लेकिन मैं आपसे पूछना चाहूंगा, क्या हमने ऐसा प्रयास किया जिससे दोबारा उस नरक में न जाना पड़े? बोलिए। रात दिन मूवी देखेंगे, सीरियल देखेंगे, उपन्यास पढ़ेंगे, मोबाइल पे एसएमएस, गंदे गंदे एसएमएस सेंड करेंगे, सब कुछ करेंगे, लेकिन अपने मोक्ष के लिए टाइम नहीं निकाल पाएंगे, राइट? किसका बुरा होगा? नाश किसका होगा? आत्मा को कष्ट किसकी को होगा? मुझे। जो ये नहीं करेगा, हरि को भजन करे नहीं फिर पाछे पछताए, कालई कर्म ईश्वरई मिथ्या दोष लगाए। खुद तो हम भगवान का भजन करते नहीं, और जब भी बुरा होता है तो परमात्मा को दोष देते हैं कि परमात्मा ने ये कर दिया, परमात्मा ने वो कर दिया। परमात्मा कुछ नहीं करता, परमात्मा तो तेरे किए हुए कर्मों का फल देता है। इसलिए अपने कर्म सुधार ले तो परमात्मा तुझे सुधरा हुआ फल दे देगा, अच्छा फल दे देगा।